Welcome to the Pahadi family vlog. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। ये व्लॉग बहुत स्पेशल होने वाला है। मैं चली थी सोने, तब तक मुझे याद आया कि मम्मी की आज मेहंदी लगनी है। मम्मी ने खुद ही याद दिलाया। मैं तो अपने फ़ोन पे बिज़ी थी, कुछ कुछ देख रही थी फ़ोन पे, लेकिन मम्मी ने, जैसे आपको मम्मी के हाथ देख रहे हैं, मम्मी यहीं पे बैठी हुई है, ये देखो यहीं पे बैठी हुई है मम्मी। फ़िलहाल कल पापा लोगों की anniversary है, इसलिए आज उनको मेहंदी लगा रही हूँ। कल दो दो शादियों को भी हमें अटेंड करना है, तो इस वजह से हम लोग मेहंदी भी लगा लेंगे। साथ ही सात और आठ तारीख को हमारे भाई की शादी है, मेरे बुआ के बेटे की शादी है। उस शादी में तो मैं नहीं जा पा रही हूँ, लेकिन मम्मी उस शादी में जाएंगे, हो सकता है वहाँ का कुछ कैप्चर भी करें। रोहित भाई को भी शादी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। अभी मैं लगाने लगी हूँ मेहंदी, तो फ़िलहाल मैं मेहंदी लगा लेती हूँ, नहीं तो दस बज रहा है, फिर और ज़्यादा लेट हो जाएगी मुझे, और फिर मुझे सुबह उठना भी है, तो इस वजह से मैं अभी मेहंदी लगा लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ मैंने मम्मी की मेहंदी लगाई कैसे। आज है दो दिसंबर, हम लोग रात में मेहंदी लगा रहे हैं मम्मी के हाथों में। पहले के टाइम पे जब इनकी शादी हुई थी, मम्मी बताते हैं, तो ये लोग कटोरे में मेहंदी भिगा के और तिल्ली, माचिस की जो तिल्ली होती है उससे मेहंदी लगाया करते थे। फ़ोन वगैरह का कोई टाइम मतलब उस समय था नहीं। अब मुझे जब से मुझे मेहंदी लगानी आई है तब से मैं उनके हर एक anniversary, ओकेज़न जो भी अच्छे अच्छे होते हैं उनमें मेहंदी लगाने की उनको पूरी पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं लगाऊँ और उनका अच्छा फील हो, क्योंकि उन्हें मेहंदी लगाना बहुत पसंद है। साथ ही मम्मी ने मुझे बताया था कि जब इनकी शादी हुई थी तो उन्होंने हाथ में जो चूड़ियाँ थी वो भी सारी अलग अलग कलर की पहनी हुई थी। तो वो भी मुझे जब मैंने पहली बार सुना तो मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, और तब से मैंने डिसाइड कर लिया कि मम्मी के लिए हर एक ओकेज़न पे जो भी वो साड़ी पहनेंगी या कुछ भी वो ऐसा ड्रेस डालेंगी तो हम लोग उनके लिए चूड़ी ज़रूर उनके लिए लेंगे और उनको पहनाएंगे, जिससे उन्हें कभी ये फील ना हो कि मुझे शादी से पहले जब हम उन लोगों के पास वैसी सिचुएशन थी जब वो नहीं ले पा रहे थे, तो अब उन्हें ये फील ना हो, क्योंकि हम लोग बच्चे हैं उनके, हम लोगों की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम लोग उनको दिलाएं। भाभी ये देखिए, मैंने मम्मी की मेहंदी लगाई थी ये, और नीचे स्वेटर रख ली थी जिससे अच्छा थोड़ा फ़ोटो आए। तो आप बताइए कैसी लगी आपको?
हल्दी लगा के तब तक बैठे रहूंगी जब तक पापा नहीं आते।
अच्छा, कल रात मम्मी की मैंने मेहंदी लगाई थी, जैसा आपको याद है। आज आज मम्मी खुद की हल्दी कर रही है। ए, कुछ साल पहले जब मम्मी की शादी हुई होगी तो मम्मी को लोगों ने हल्दी लगाई होगी, बाने लगाए होंगे। आ,
तब मेरे को पता नहीं था ना खुद भी लगा सकते हैं, किसी को नहीं बोला।
<laughs> तो अब मम्मी ये देखो अपनी हल्दी लगा रही। मम्मी क्या क्या डाला है आपने इसमें?
इसमें बेसन, दही और हल्दी।
हाँ। हम्म अच्छा, तो आप इसको लगा के हो जाओगी सुंदर।
हम्म। सुंदर तो मैं पहले से हूँ यार, अति सुंदर हो जाऊँ।
अच्छा। अच्छा अच्छा,
हम्म। मैं मैं बहुत गलत फहमी में रहती हूँ।
आप लोग भी बताना मम्मी सुंदर है या नहीं है।
क्या बताएंगे वो, मुझे नहीं खुद के बारे में पता मैं कैसी हूँ, इतनी गंदी सी हंसती होता है के मन नाक मुंह सब इकट्ठे हो जाता, कुछ पता ही नहीं आकार कौन सा का है।
अब मम्मी मम्मी चलो हल्दी तो ठीक है, आप अपने लगा रहे हो, लेकिन ये जमीन को क्यों हल्दी लग रही?
अरे तो वो तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है ना, अभी पूछ दूंगी।
ये मम्मी ने अपनी
परात लाई नहीं तो, नहीं तो जब मेरी हुई थी तो परात में रखा था उन्होंने, मतलब मेरे पैरों को अभी भी रखते।
हाँ।
तो अब तो कोई इज्जत ही नहीं रह गई ना मेरी। तब मैं लक्ष्मी माता का स्वरूप थी, अब तो काली भी पार कर गई।
<laughs> तो ऐसे इस तरीके से मम्मी आज हल्दी लगा रही है चेहरे पे। आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है, आप लोग भी इसको घर में अप्लाई कर सकते हैं अपने नरिशमेंट के लिए फेस के, जब आपको टाइम ना हो पार्लर जाने का, क्योंकि अभी हम लोगों के पास भी टाइम नहीं है और हमारी जो पार्लर वाली दीदी हैं वो भी चले गई हैं शादी में, तो सबके अपने अपने काम होते हैं। कल मैं गई थी उनके पास रात को और अपनी आईब्रो बना के आई हूँ, सुंदर सुंदर आईब्रो। तो मुझे भी बहुत अच्छी आईब्रो बनाती हैं।
बहुत अच्छी आईब्रो बनाती हो।
मैं एक दिन उनका भी ब्लॉग बनाने वाली हूँ बहुत जल्दी, लेकिन अभी वो गई हैं जैसे तीन दिन के लिए बाहर, तो हम लोग अभी उनके पास जा नहीं सकते। वो हम आज कर रहे हैं ये मम्मी जो कर रही हैं फेशियल, मैं नहीं करूँगी, मम्मी करेंगे। मैं शीट मास्क मैंने मंगाए थे कुछ दिनों पहले पर्पल से, आप लोग भी उसे मंगा सकते हो, काफ़ी अच्छे शीट मास्क होते हैं वो भी, मतलब इंस्टेंट ग्लो के लिए वो होता है जो शीट मास्क आप लगाते हैं। उस शीट मास्क को कैसे अप्लाई करना है आपने बहुत सारे ब्लॉगर्स के वीडियो में देखा होगा, जिसने नहीं देखा है, जो मुझे फॉलो करते हैं, अगर वो मुझसे दे, मुझे देखना चाहते हैं तो थोड़ी देर बाद मैं आपको वो दिखाऊंगी। मैं उसको अपने फेस पे अप्लाई करने वाली हूँ आज। और शाम को जाना है मैं शादी में। आज मैं पूरे दिन काम से,
अच्छा कल भी पूरे दिन है छुट्टी?
क्या आपको किसने कहा मैं छुट्टी ले रही?
छुट्टी में ये सारे में कर दिया होगा तूने वहाँ कि ताकि ताकि मम्मी ने सुने कि ये छुट्टी ले रही है।
इशारा क्यों करूँगी मैं? तो छुट्टी तो क्यों लूंगी? मेरे को, मेरे साथ आप काम पे जाओगे नहीं क्या अभी? वो भी तो काम ही है अपना, तो उस वो उस काम के लिए हम लोग निकल जाएंगे। और आ, कल है संडे, संडे का दिन, तो संडे के दिन हम लोग मनाएंगे कुछ पहाड़ी खाना, कुछ ना कुछ मिलेगा ऐसे बहाना।
मम्मी क्या बनाओगे फिर कल?
कल की कल देखेंगे यार।
ऐसे कह रही है कल की कल देखेंगे, कल की कल देखेंगे। अभी मम्मी आएंगी नहा के बाहर, तो हमारे मंगल स्नान के बाद मम्मी आएंगी बाहर, उसके बाद मैं आपको मिलाती हूँ। फिलहाल मुझे भी नहाना है, मुझे भी बहुत सारे काम हैं, आपके लिए वीडियो भी एडिट करनी है, तो फिलहाल के लिए मिलते हैं कुछ देर में। ये नहानी जैसे आपको पता है, और पापा और मेरी प्लानिंग के अकॉर्डिंग हम मम्मी को कुछ गिफ्ट दिलाने वाले हैं। आप आगे इसी वीडियो में देखेंगे कि हमने मम्मी को क्या गिफ्ट दिलाया है और मैं गिफ्ट दिलाने के लिए मम्मी को कहाँ गई थी, वो सब कुछ आप आगे देखेंगे। लेकिन फ़िलहाल के लिए मैं आज पूरा ऑफ करने वाली हूँ, जैसे मैंने आपको इशारे में बताया था और मम्मी समझ गई थी, क्योंकि आज है सैटरडे और कल है संडे, तो संडे को मैं ऑफ रखती ही हूँ और मेरा ऑफ होता ही है। तो मैं आज फ़िलहाल मम्मी को लेके जा रही हूँ, थोड़ा सा कुछ स्पेशल फील कराना तो बनता है। पापा तो फ़िलहाल अभी यहाँ पे नहीं हैं, पापा जा रखे हैं ड्यूटी। छोटे से अभी तक हमने जो देखा है वो हमेशा यही देखा है कि पापा का जैसे ही कोई ओकेज़न होता है हमारे घर में, या दिवाली होती है, होली होती है, बड़े-बड़े जो फेस्टिवल्स होते हैं, उसमें पापा की ड्यूटी लगती ही लगती है, क्योंकि पुलिस वालों का काम ही ये है कि जो भी हुड़दंग हो या किसी तरीके की प्रॉब्लम्स हो उसको सॉल्व करना। तो हम लोग बहुत प्राउड फील करते हैं कि हमारे पापा पुलिस में हैं, लेकिन मैं खुद पुलिस में कभी नहीं जाना चाहती, क्योंकि मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है कि हम लोग तो यहाँ घर में बैठे हैं और अपने फेस्टिवल को एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन मेरे पापा बाहर हैं, हम लोगों के साथ नहीं इंजॉय कर पा रहे हैं। पापा की anniversary है, पापा इस ब्लॉग को देखेंगे तो उनको भी बहुत सारी शुभकामनाएं, और उनके बदले की चॉकलेट वो हमेशा बोलते हैं कि आज ये फेस्टिवल है तो आप चॉकलेट खा लेना, तो वो चॉकलेट हम खा लेंगे।
हमारी बंदड़ी आ गई है नहा के बाहर फूलों के साथ पूजा करने जा रही हैं। मैंने इन्हें यहीं पे पकड़ लिया और कैप्चर कर लिया अभी फ़िलहाल के लिए।
ये व्लॉग ज़्यादा लंबा हो, हो जाए और आप इससे बोर हो जाओ, इससे पहले मैं इसको यहीं पे एंड करूँगी और इसी के साथ नेक्स्ट व्लॉग अभी शुरू कर दूँगी जो आएगा कल। उसके लिए आप आगे मेरे कल के व्लॉग को ज़रूर देखें। फ़िलहाल आज के व्लॉग में इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें। साथ ही में अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन दी हुई है साइड में, उसे प्रेस करें जिससे सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप मेरे सारे ब्लॉग्स को एंजॉय कर सकें।